Hello friends, how are you? I hope you are doing well there and I'm good too. Welcome to my YouTube channel E for English and I'm Mohd Akram. Friends, जब भी हम English बोलते हैं या लिखते हैं उसमें हम एक चीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, वो है article. और मैं आज जिक्र कर रहा हूँ a, an और दा का। कई बार क्या होता है कि हमें ये नहीं पता होता कि हमें ए का कहाँ पर यूज़ करना है, an का कहाँ पर यूज़ करना है और दा का कहाँ पर यूज़ करना है। क्योंकि कई बार हम क्या करते हैं कि दा की जगह पर हम ए का यूज़ कर देते हैं और ए की जगह पर हम an का यूज़ कर देते हैं। तो आज हम जानेंगे कि a, an, दा का हमें किस तरह और कहाँ पर यूज़ करना चाहिए। So let's start it. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लेफ्ट साइड पर देख सकते हैं, मैंने कुछ लेटर्स लिखे हैं और मेरे राइट साइड पर भी कुछ लेटर्स हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पर B C D F G, ये जितने भी लेटर्स हैं लेफ्ट साइड पर, इनको बोला जाता है कॉन्सोनेंट। और ये जो राइट साइड पर जो लेटर्स हैं ए ई आई ओ यू, इनको बोला जाता है वॉवेल्स। तो फ्रेंड्स, कॉन्सोनेंट्स के साथ हम यूज़ करते हैं ए और वॉवेल के साथ हम यूज़ करते हैं an. लेकिन फ्रेंड्स, हम सबसे बड़ी मिस्टेक तब करते हैं जब कोई भी वर्ड हमें दिखता है कि ए ई आई ओ यू आ रहा है स्टार्टिंग में, तो हम an लगा देते हैं, जबकि हमें इसके साउंड को ध्यान में रखना है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप हमारे लेफ्ट साइड पर देख सकते हैं, खा खा घा घा ढा चा छा, जो कि हम Hindi में पढ़ते हैं, वो हमारे लेफ्ट साइड पर लिखा हुआ है। और राइट साइड पर है आ आ ई ई उ ऊ ए ए ओ ओ आ आ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ए को रखा है का खा घा के साथ और an को रखा है आ आ ई ई इस ग्रुप के साथ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक सेंटेंस है, ये एक गाड़ी है, this is dash car. अब यहाँ पर हमें ए का यूज़ करना है या an का, ये डिपेंड करता है हमारे कार के वर्ड पर, यानी कि इसके साउंड पर। तो चलिए एक बार हम कार को Hindi में लिखकर देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर लिखा है कार। अब इसमें क्या आ रहा है स्टार्टिंग में? का। का किस में है? क्या an के ग्रुप में? N के ग्रुप में तो आ ई ई उ ओ ओ है, तो का किसके ग्रुप में? ए के ग्रुप में। तो हम यहाँ पे लिखेंगे this is a car. तो फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पर एक सेंटेंस है, वह एक ईमानदार आदमी है, he is dash honest man. तो फ्रेंड्स, ये जो वर्ड है ऑनेस्ट, हालांकि स्टार्टिंग में एच आ रहा है, लेकिन हम इसको ऑनेस्ट नहीं ऑनेस्ट पढ़ते हैं। तो चलिए ऑनेस्ट को अब हम Hindi में लिखकर देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने ऑनेस्ट को Hindi में लिखा है और स्टार्टिंग में क्या आ रहा है? आ आ रहा है। तो आ किस में? An में। तो हम इसको क्या लिखेंगे? He is an honest man. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है ये एक यूनिवर्सिटी है, this is dash university. अब हमें देखना है कि यूनिवर्सिटी जो है Hindi में लिखने के बाद ए के ग्रुप में आता है या an के ग्रुप में आता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यूनिवर्सिटी को हमने Hindi में लिखा है। अब स्टार्टिंग में क्या आ रहा है? या आ रहा है। अब यह किस में आ रहा है, ए में या an में? या जो आ रहा है वो आ रहा है ए में। तो हम इसे लिखेंगे this is a university. चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सेंटेंस है, दिस इज़ डैश थिएटर। अब हमें देखना है कि इसमें ए आना है या an आना है। चलिए थिएटर को हिंदी में लिखकर देखते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं हमने थिएटर को हिंदी में लिखा, तो स्टार्टिंग में क्या आ रहा है? था आ रहा है। क्या था एन में आ रहा है? नहीं, था तो आ में आ रहा है, तो हम यहाँ पर ए का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स ये था डिफरेंस आ और एन के बीच का। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आया हो और आपको पता चला हो कि कहाँ पर हमें आ का यूज़ करना है और कहाँ पर हमें एन का यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स अब हम दा का यूज़ सीखेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे लेफ्ट साइड पर हिंदी में लिखा है दा और राइट साइड पर हिंदी में लिखा है दी, क्योंकि कई बार हम इसको दा भी पढ़ते हैं और दी भी पढ़ते हैं और ये डिपेंड करता है हमारे वर्ड के ऊपर। तो फ्रेंड्स जो वर्ड कॉन्सोनेंट होता है उसको हम दा बोलते हैं और जो वर्ड वोवेल में आता है उसके लिए हम दी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पर पार्क, स्टेडियम, मॉल, इन सभी को हम बोलेंगे the park, the stadium, the mall, क्योंकि इनमें ये कॉन्सोनेंट हैं, इनमें वोवेल का साउंड नहीं आ रहा है। और इससे पहले मैंने आपको बता दिया कि वोवेल और कॉन्सोनेंट क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप राइट साइड पर देख सकते हैं एनिमल, एक्टर, एंड, इन सबको हमें प्रोनाउंस करना है the animal, the actor, the and, क्योंकि इसमें वोवेल का साउंड आ रहा है। और अब हम जानेंगे दा का पूरा यूज़। तो फ्रेंड्स पहले हम जानेंगे दा का किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप यहाँ पर ये एक लिस्ट देख रहे हैं, पहाड़ों के नाम से पहले, नदियों के नाम से पहले, धर्मों के नाम से पहले, ये जितने भी यहाँ पर ये लिस्ट है इन सभी के नाम से पहले हमें दा का यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स कई बार हम दा का वो के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, हालांकि वो के लिए हम डेट का यूज़ करते हैं, लेकिन हम जानेंगे कि दा का हमें किस तरह से यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स जैसे कि एक सेंटेंस है, yesterday I met a man, the man was so good, यानी कल मैं एक आदमी से मिला और वो जो आदमी था वो बहुत ही अच्छा था। तो इसमें आप देख सकते हैं पहले आपने ए का यूज़ किया, उसके बाद आपने दा का यूज़ किया। दा का आपने सेकंड सेंटेंस में यूज़ किया क्योंकि हम उस पर्टिकुलर उस इंसान के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब आप पहली बार आप ए का यूज़ करते हैं तो सेकंड टाइम आपको दा का यूज़ करना है। चलिए सेकंड सेंटेंस देखते हैं। I saw a dog in the morning, the dog was barking, यानी मैंने सुबह एक कुत्ता देखा और कुत्ता क्या कर रहा था, भौंक रहा था। तो सेकंड सेंटेंस में हमने दा का यूज़ किया है क्योंकि हम उस पर्टिकुलर कुत्ते के बारे में बात कर रहे हैं। There was a king in the village, the king was very kind, यानी एक गांव में एक राजा था जो कि बहुत ही रहम दिल था। I found a cat at my home, the cat was so beautiful. I found a wallet on the road, the wallet was empty. So friends मैं उम्मीद करता हूँ आपको ए an the अच्छे से समझ आ गए हों और इनके यूजेस भी आपने देख लिए होंगे किस तरह से इनको यूज़ किया जाता है।
तो फ्रेंड्स, आज का लेसन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ वो आपको इंस्टेंटली मिल जाए। तो मैं मिलूंगा आपसे एक नए लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। So till then be happy, be relax, catch you later.